जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 5 जून 2021 के धनु राशिफल के बारे में और जानेंगे धनु राशि से संबंधित लोगों के ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होगा, इन परिवर्तन से आपके दैनिक जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, जानेंगे सभी बातों के बारे में। सबसे पहले जानेंगे आज का पंचांग कैसा होगा। दोस्तों, 5 जून 2021 कृष्ण पक्ष का शनिवार का दिन होगा। एकादशी तिथि पूर्ण रात्रि तक रहेगी और रात्रि के बाद भी एकादशी तिथि शुरू रहेगी। सौभाग्य योग अगले दिन सुबह तीन बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद शोभन योग शुरू हो जाएगा। रेवती नक्षत्र शाम ग्यारह बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगा। इसके बाद अश्वनी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव वृषभ राशि में विराजमान होंगे और चंद्रदेव रात ग्यारह बजकर अट्ठाईस मिनट तक मीन राशि में विराजमान होंगे। इसके बाद मेष राशि में गोचर कर जाएंगे। आज का राहु काल का समय सुबह आठ बजकर इक्यावन मिनट से सुबह दस बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगा। तो इस दौरान कोई शुभ अथवा मांगलिक कार्य ना करें। और आज का अभिजीत मुहूर्त यानी शुभ समय सुबह ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से दोपहर बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। तो इस दौरान आप अपने शुभ अथवा मांगलिक कार्य कर सकते हैं जो कि आपके लिए शुभ फल देने वाले होंगे। दोस्तों, आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कर दें, बराबर में बेल आइकन को प्रेस कर दें। दोस्तों, बात करें 5 जून यानी शनिवार का दिन धनु राशि के लोगों के लिए कैसा रहेगा। तो ये जो दिन होगा, रुपये पैसे की तरफ से और उससे जुड़ी समस्याएं आपको तनाव दे सकती हैं। दिन बहुत लाभदायक तो नहीं होगा, लेकिन यदि आप अपनी जेब पर नज़र रखें और ज़रूरत से ज़्यादा खर्च ना करें तो परेशानियों से आप बच सकते हैं। अपने जीवन साथी के साथ बेहतर समझ जिंदगी में खुशी, सुकून और समृद्धि लाएगी। आपकी शोहरत बढ़ेगी और आप आसानी से दूसरों को प्रभावित करने में कामयाब होंगे। लोग आपसे आकर्षित होंगे और खाली समय का पूरा आनंद उठाते हुए नजर आएंगे। आपके अंदर सकारात्मकता देखी जाएगी और आप दूसरों को भी प्रभावित करेंगे और अपने जीवन साथी की खूबियों के चलते आप एक बार फिर उनके प्यार में गिरफ्तार हो जाएंगे। अगर आपकी आवाज़ सुरीली है तो कोई गाना गाकर आप अपने प्रेमी को खुश कर सकते हैं। शनिवार के दिन आपके रोजगार के क्षेत्र में कुछ व्यवधान संभव है। क्रोध की अधिकता आपको नुकसान दे सकती है, इसलिए अपने गुस्से पर काबू रखें। आपके लिए नौकरी में परिवर्तन का यह उचित समय नहीं है। तो आप जहां भी जॉब कर रहे हैं वहीं आप अभी नौकरी करते रहें तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। किसी भी निर्णय पर पहुंचने से पहले भविष्य की संभावनाओं पर अच्छी तरह सोच विचार करना ज़्यादा अच्छा होगा। विद्यार्थियों को अपनी एकाग्रता बनाए रखने के लिए अधिक संघर्ष करना पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन में सुधार आएगा और एक दूसरे को समझने के प्रयास अच्छे होंगे। माता का सहयोग प्राप्त होगा और माता के आशीर्वाद से आपको सफलता प्राप्त होगी। प्रेम जीवन के लिए इस समय अच्छा रहेगा। कुछ लोगों के लिए प्रेम विवाह के योग बन सकते हैं। सोच समझकर निर्णय लें। बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा और आर्थिक रूप से समय तनावपूर्ण रह सकता है, इसलिए खर्चों पर नियंत्रण रखना ज़्यादा फायदेमंद होगा। व्यापारियों की आमदनी में आंशिक वृद्धि होगी। शारीरिक ऊर्जा में कमी से कुछ असुविधा संभव है। अच्छी मात्रा में जल ग्रहण करें और श्री गणेश के मंत्र का जाप करें तो आपको अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे, पारिवारिक कलेश से मुक्ति मिलेगी। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब, शेयर व लाइक अवश्य करें। जय माता दी दोस्तों।